Welcome to Maharashtra Engineering Academy. आज के वीडियो में देखेंगे information about the first year engineering admission for the academic year 2023 और 2024 के बारे में। यहाँ पे आपको अगर FIRST YEAR ENGINEERING में एडमिशन लेना है तो उसका ELIGIBLITY CRITERIA क्या होगा, कौन से कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पे रिक्वायर्ड है, एडमिशन का डेट क्या होगा और ओपन कैटेगरी के स्टूडेंट यहाँ पे कैसे 50% स्कॉलरशिप दे सकते हैं, ये सभी इन्फॉर्मेशन हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। ऐसी आपको आगे आने वाले वीडियो के अपडेट्स चाहिए तो अपना जो टेलीग्राम चैनल है MAHARASHTRA ENGINEERING ACADEMY उसे ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखेंगे आपका ELIGIBLITY CRITERIA क्या है। देखिए यहाँ पे मैं जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ, जो लास्ट ईयर का, अ, इन्फॉर्मेशन ब्राउचर था उसके हिसाब से यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ और उसमें कुछ चेंजेस होता है तो एक अपडेटेड वीडियो उसके ऊपर मैं बनाऊंगा। तो यहाँ पे देखेंगे आपका ELIGIBLITY CRITERIA क्या है। The candidate passing SSC and HSC from the recognized institute of Maharashtra state. देखिए आप यहाँ पे टेंथ पास चाहिए, आपके पास ट्वेल्थ पास चाहिए और डिप्लोमा के स्टूडेंट भी यहाँ पे, अ, FIRST YEAR ENGINEERING में एडमिशन ले सकते हैं। Then candidate who is either domicile of Maharashtra और बॉर्न इन महाराष्ट्र। देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो सीट अलॉट होंगे जो डोमिसाइल ऑफ महाराष्ट्र स्टूडेंट है, मतलब महाराष्ट्र के रहवासी है, उनके उनको सबसे पहले सीट अलॉट होंगे। उसके बाद अगर सीट बचेंगे तो other than Maharashtra state student के लिए अलॉट होंगे। Then candidate should have appear in all the subject in M S C T and should obtain non zero score in M S C T. देखिए यहाँ पे आपको, अ, आप एम एस सी टी यहाँ पे एग्जाम अपीयर होने चाहिए, उसमें एटलीस्ट आपका नॉन जीरो स्कोर चाहिए। देन देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी डिफिकल्टी जो स्टूडेंट्स को आती है तो यहाँ पे जो हमारा क्राइटेरिया है for the, uh, reserve category students, uh, 40% for the twelfth and 45% for the open category students. तो यहाँ पे सबसे बड़ी डिफिकल्टी आती है कि यहाँ पे कौन से कौन से सब्जेक्ट हमारे एलिजिबल है। तो देखिए यहाँ पे pass H S C with physics and mathematics आपका कंपलसरी है। देखिए अगर आपका क्राइटेरिया यहाँ पे आपको फिक्स करना है, मतलब आपके परसेंटेज में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो यहाँ पे देखिए पीसीएम मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स ऐसे हम लोग बोलते हैं, लेकिन फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स यहाँ पे कंपलसरी है। देन यहाँ पे देखिए pass HSC with physics and mathematics as a compulsory subject along with one of the chemistry, biotechnology, biology, technical vocational subjects, computer science, information technology, agriculture engineering, agriculture, engineering graphics, business studies, obtain at least 45% marks. देखिए अगर ओपन कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं तो उनको 45% चाहिए, और अगर कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं तो उनको 40% चाहिए, और कैटेगरी में भी यहाँ पे जो ई डब्ल्यू एस के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी 40% ही चाहिए। तो यहाँ पे आपका physics and chemist, physics and mathematics आपका कंपलसरी है, उसके साथ केमिस्ट्री जो भी सब्जेक्ट आपका एलिजिबल है वहाँ पे आप यूज कर सकते हो for the, uh, criteria 45% and 40% depending upon your category. तो इसे आप ध्यान में रखिए। देन कि यहाँ पे कौन से कौन से डॉक्यूमेंट आपको एडमिशन के लिए चाहिए, तो आपका एसएससी का मार्कशीट, एचएससी का मार्कशीट, डिप्लोमा का मार्कशीट, अगर आपने डिप्लोमा किया है diploma engineering के स्टूडेंट्स भी यहाँ पे FIRST YEAR ENGINEERING में एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो ऑलमोस्ट सभी बच्चे होंगे वो ट्वेल्थ वाले ही होंगे, तो ऐसा एक रेयर केस होगा जो डिप्लोमा के स्टूडेंट्स भी यहाँ पे FIRST YEAR ENGINEERING में एडमिशन ले सकता है। देन यहाँ पे सी ई टी का स्कोर कार्ड आपको चाहिए, then living certificate, transfer certificate, then birth certificate and domicile certificate. All candidate के लिए, ऑल कैंडिडेट के लिए डॉक्यूमेंट यहाँ पे कॉमन है। और जो डिप्लोमा के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए सी ई टी स्कोर कार्ड की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। Then other candidate, other candidate मतलब यहाँ पे अगर आपकी कैटेगरी के हिसाब से डॉक्यूमेंट थोड़े चेंज होंगे। यहाँ पे S C S T candidate के लिए यहाँ पे caste certificate and caste validity चाहिए। N T O B C S B C के लिए caste certificate, caste validity certificate and non non creamy layer certificate चाहिए। Then E W S economical weaker section student के बाद यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट चाहिए और उनके पास यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट भी चाहिए, मतलब उनका जो पेरेंट्स का इनकम है आठ लाख से कम होना चाहिए। देन ई बी सी, अगर यहाँ पे अगर ई डब्ल्यू एस में अप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पे रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलेगा। अगर ओपन कैटेगरी के स्टूडेंट्स हो तो यहाँ पे आप ई डब्ल्यू एस नहीं तो ई बी सी अप्लाई करके यहाँ पे फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप ले सकते हो। तो यहाँ पे ई बी सी के लिए आपको चाहिए income certificate. Then tentative admission dates यहाँ पे क्या है, तो आपका जो न्यू नोटिफिकेशन आया है तो उसके हिसाब से एडमिशन आपका स्टार्ट होगा फिफ्टींथ जून टू ज़ीरो टू थ्री से, मतलब फिफ्टीन जून से आपका एडमिशन स्टार्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे जो लिंक है, ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, उससे आपको वहाँ पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है। और रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको कुछ भी डाउट है, अगर डायरेक्टली मुझसे अगर कम्युनिकेट करना है तो अपना जो एप्लीकेशन है महाराष्ट्र ई अकेडमी, वो एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। वहाँ पे डायरेक्टली आप मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हो। वहाँ पे व्हाट्सएप जैसा चैट सेक्शन है, वहाँ पे कुछ भी डाउट वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। अगर ये वीडियो में कुछ भी डाउट है आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कीजिए तो हमारे नेक्स्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। Thank you.